प्रिंगा चोपडा ने कहा कि राकेश सर्मा की बायोपिक में काम करने के लिए उससे संप्रक किया गया था 35 वर्षी विनेत्री ने यह भी पुष्टी कि कि आमीर खान अभी इस फिलम का इस्सा नहीं होंगे इस फिलम की कहानी अंत्रिक्स में जाने वाले पहले बारती वेक्ती राकेश सर्मा की जीवन पर आदारित है ऐसी खबरे है कि आमीर खान ने मैज मत्थाई के निर्देशन में बनने वाली इस फिलम में काम करने से मना कर दिया है और अब उनकी जगह सारुक खान इस फिलम में होंगे हलाएं कि फिलम निर्माता इसको लेकर कोई बयान नहीं दे रहे है लंबे समय से ऐसी चर्टा थी कि परिंका इस फिलम में सर्मा की पतने का किरदार निभाएगी अब नेत्री का कहना है कि आमीर खान अब इस फिलम से जुड़े नहीं है जी सने अवार्ड के रेड कार्पेट पर परिंका ने कहा कि मुझे दो तिन पत्कताई पसंद आई है और इसके बारे में अब गोशनाई करनी है राके सर्मा इन पत्कताओं में से एक है मुझे इस फिलम के लिए तब संप्रक किया गया था जब इस फिलम को आमीर खान कर रहे थे अब वे इस फिलम से जुड़े नहीं है हम लोग इस फिलम को 2019 में करने वाले थे लेकिन अब मुझे पता नहीं है जब अविनेत्री ने आमीर की जगए सारुक के सामिल होने के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि मैं इस बारे में नहीं जानती हूँ और मुझे इसकी पुष्टी भी नहीं है मैंने इस बारे में निर्माता सिद्धार त्रोय कपूर से भी बात नहीं की है जब मुझे पता चलेगा तो देखूंगी और खबरों के लिए जुड़े रही हमारे साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए